नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में आज हम आपके लिए बहुती जवर्दस वीडियो लेकर आए हैं खूब पैसा कमाना है तो रोज सुबह उठते ही इस मंतर को तीन बार बोला करें माता लक्षमी घर को पैसों से भर देगी जी आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे मंतर के बारे हैं बताने वाले हैं जिसे अगर आपने सुबह उठते ही तीन बार बोल दिया और ऐसा आपने हर दिन शुरुवात कर लिया इसे अपनी दिन चर्या बना लिया तो आपको अमीर बनने से धनवान बनने से करोड़ पत हैं दूर हो जाती है हर प्रकार की आर्थिक तंगी दूर हो जाती है हर समश्या का निवारण हो जाता है हर कश्ट सेवे मुक्ती पा लेता है दोस्तों आपने यह तो सुना ही होगा कि हमारे हाथों में साक्षाद भगवान का और माता लश्मी का वास होता है दोस्तों प्रा मेर हो ही नहीं सकते इसलिए दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसे मंत्र के बारें बताने जा रहे हैं जिससे आप यदि शुबह उठते ही तीन बार बोल दिया तो आपके जीवन के सभी समझ्यां खत्म हो जाएंगी नेगेटिव ऊज़जा जितनी भी नकारतमक ऊ होगा दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया कि आपके हातों में ही मनुष्य के हातों में ही भगवान का वास होता है माता लक्ष्मी भगवान विश्णू और ब्रह्मा जी का वास होता है इसलिए दोस्तों सुबह उठते ही आपको अपनी हातों को देखना चाहिए और हातों को देखते गुए इस मंतर का जाप करना चाहिए मंत्र प्रकार है चराग्रे वर्स्ते लक्षमी कर्मध्य स्व वरश्वती कर्मूले दू गोविंदा प्रवाती कर्दरसनम जैसी आप इस नियम को धरण करेंगे सुबह उटते ही हातों को देख करके इस मंतर का जाप करना शुरू करेंगे तो आपको जीवन से सभी समस्याय सुलजनी शुरू हो जाएंगी घर में धन आने के नए नए मार्ग खुलने लगेंगे दोस्तो तीन बार मंतर पूरा हो जाए उसके बाद आप दोनों हातों को आपस में मल करके अपने चेहरे पर और अपने शिर पर अवश्य लगाएं इससे आपको सभी देवी देवताओं का माता लक्षमी, सरस्वती और भगवान विश्नु के मिले जुले शवरूप के आशिरवात का आपको प्राप्ती होती है इसके अलावा दोस्तो आपको ब्रमाजी का भी आशिरवात प्राप्त होता है कहा जाता है कि तीन देवता तो हाथ में साक्षात रूप में होते हैं लेकिन चोथे देवता ब्रह्मा जी अद्रश्य रूप में आपके साथ बने रहते हैं यदि कोई व्यक्ती प्रते दिन इस मंत्र का तीन बात जाब करता है। यह कारें दोस्तों अगर आप अधिक समय तक नहीं कर सकते हैं तो 21 दिनों तक तो अवशेही करें। दोस्तों चाहें आव्यापार करते हों चाहें नोकरी करते हों आप घर में जिस मार्ट से भी पैसा आता है उस मारट को मातालक्ष्मी खुदी अपने आशिरवास से संचित कर देती है। अर्थात जिस मांख से भी पैसा आ सकता है उस मांख से बर-बर के आपके घर में पैसा आने लगता है छब पर फार के परसने लगता है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में केवल इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए दे मैं जाद धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहें जाए बजरन बली